नाई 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 शायद तु मुझे जानता नहीं है तु एक बिगड़ा हुआ रईजादा है और नाम है राहुल अरे ये तो जानता है फिर भी तेरी ये जुर्रत जब अपने मुल्क की लड़की अंजान मुल्क में आप से मदद मांगे तो उसकी मदद करना हमारा फर्ज है दोस्त क्या हां? मुझ पर हाथ उठाएगा उससे मसला हल नहीं होगा और उलच जाएगा कुछ पल बैट कर बात करते हैं हल निकल आएगा यू लगता है तेरे इन भाड़े के टट्वों को मेरी बात समझ में नहीं आई समझाने की शुरुआत करूँगा मैं इस चिकने से एक पंच पढ़ते ही हवा में उड़ेगा और ठीक पाँच सेकेंड बाद जमीन पर गिरेगा इससे उस हीरो को जोशा जाएगा वो मुझ में हमला करने आएगा और मैं उसे एक किक मारूंगार वो उड़ता वा जाके दीवार पर टकराएगा अब पीशे कड़े इस बाडी बिल्डर का खून उबाल मारेगा इसमें ताकत तो भरपूर है लेकिन ये नहीं जानता कि जंग जीतने के लिए दिमाग की जरूरत भी होती है बस एक हाथ और इसका खेल खत्म उसके बाद तिरे बाकी के लड़के बिना सोचे समझे मुझ पर हमला करेंगा तुझे लग रहा होगा कि मैं सिर्फ बातों का शेर हूँ देखना चाहता है कि इस शेर में कितना जिग्रा है मेरी एक लाट पड़ते ही तेरी गाड़ी का ये हश्र हो गया आप सुच लिए तेरा क्या हाल होगा मारा मारी छोड प्यार से बात करते हैं नफरत रटाओ प्यार जगाओ क्या बोलता है जो, आए भाव करें। गाने भाव में असा है.. जो ए असा है? भाव में इस कहा है? प्यार दो ओ ना, वह गोगाई शुक्रिया, मैं हो मांसा हाई मेरा नाम जै आप नहीं होते, तो पता नहीं क्या नहीं होती भूल जाओ, तुम मुंबई से हो ना? नहीं, मैं कोलाद से हूँ, हाइदराबाद से कुछी दूरी पर है अचा, कोलाद एनीवे, जो हुआ उसे जहन से निकाल दो और आगे बढ़ो गुणाइट कीप स्माइलिंग तुझे उस लड़की से मुलाकात की एक हफता हो चुका है फिर भी उसके खयालों में खोई हुई है उसे अपने जहन से निकाल दे लड़कों को तो जानती ही है अगर गलती से उसके सामने आ गई ना तो पहचाने का तक नहीं लड़कों की तो फित्रेत ही ऐसी होती है मत सूच उसके बारे में यह वह है अरी तुम यहां तुम क्या यहीं कहीं रहती हो आ उस रात मैंने तुमें रात में अंधेल में कहा छोड़ा था तुम यंचे याद नहीं रहा है और तुमने मुझे शुक्रिया भी कहा था यास और तुमने क्या नामत है था न मांसा मांसा राइट वह इसे कहते हैं कॉंसिन्स मेरी बाई ठीक तुम्हारे घर के सामने आके बगडती है मिट्टफाक है न अजी मिट्टफाक है कॉन एक मिट्ट भाई तो कैसी हो तुम अच्छा मसा कर लेते हो माइक तो ठीक है अरे यार हां कभी-कभी हो जाता है यह यह भी इत्टफाक है अक्सर एस के तफाक तो होते रहते हैं हाई ब्यूटिफुल्स आम जै पता है तुम्हारा नाम जै है इसने बताया था तुम हो मिस्टर प्यार दो प्यार लो मतलब तुमने इनसे मेरा जिकर कर दिया दाट्स दाट्स स्वीट अफ्यू कॉफी जाओ यह बाकियों की तरह नहीं है तुम्हारे लिए यहां तक आ गया कम ओन गर्ल्स देखो अब तो पाइक भी ठीक हो गई है किसी और दिन यह जै है ना है यह तो अभी तक यह है हाई हाई गर्ल्स इतनी कर्मी में कॉफी कॉन पीता है मैं भी ना हाब और डिनर क्योंन हम डिनर कर लो तुटाए माफ करना जै मुझे शॉपिंग करनी है और गर के सफाई भी करनी है तो किसी और दिन मिलेंगे किसी और दिन बेबी दिन तो यही है सुश्मा तुम्हारा ध्यान कहा है मैंने तुम्हें उसे वहां रखने के लिए का था मांसा आती होगी मांसा अरे तुम कहां रह गई थी देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या है मैंने पुरे घर को चमका दिया, तुम जाकर रेडियो कराओ, उसके बाद हम तुम्हारा पसंद दिदा पनी टिक्का खाएंगी माफ करना मांसा, इसने कहा कि मैं घर साफ कर दूँगा, बतले में मुझे मांसा के थोड़ी सीक्रेट्स बताना, तुम एने थोड़ी सी सीक्रेट्स बता दिये हाँ, तुम्हें खाना खाना पसंद है, घुमना पसंद है, डांस करना पसंद है, और एयार एमान का म्यूजिक पसंद है, कसम से, और कुछ नहीं पता चलो, कमान तैयार हो, जाओ, भूख लग रही है लाज जवाब गिनर था गुनाइट, बाबाई तुम कल क्या कर रही हो, कल हम सब लोगों का बीच पर जाने का इरादा है, अगर तुम्हारा मूड हो तो तुम भी आ सकती हो, हाँ, समझ गया, किसी और वक्त, ठीक है, कोई बात नहीं, कल मैं सुबह तुम्हारे घर के पास से निकलूँगा, अगर तुम्हारा दिल करे तो आ नहीं, जै, सबसे हसीन लम्हा, काश ये लम्हा यही ठहर जाए, क्या ऐसा हो सकता है, यखिनान हो सकता है, मांजा, क्योंकि हमारे फैसले हमारे ही हाथ हमें होते हैं, ऐसा नहीं है, जै, मेरी जिंदगी की दोर किसी और के हाथ में है, मेरा परिवार, मेरा गाउँ, वहां का माहौल बहुत अलग है, लड़ाई जगडे के सिवा उन्हें कुछ नहीं आ था, प्यार, मोहबबत, रिष्टों की एहमियत, उन्हें कुछ पता नहीं, मेरे लिए इतना ही काफी है, कि पढ़ाई लिखाई के लिए उन्होंने मुझे इंडिया के बाहर भेजा, इस खाइश को मानने के बाद, मुझे नहीं लगता कि वो मेरी किसी भी और खाइश को पूरी करेंगे, लेकिन तुम से मुलाकात के बाद, पहली बार मुझे समझ आया कि असल में खुशी होती ही क्या है, लेकिन ये खुशी मेरे नसीब में नहीं है, तो खुश रहने में तकलीफ ही क्या है मानसा? जब तक तुम मेरे साथ हो, मैं खुश रहूँगी, लेकिन मैं ये खुश ही, अपने साथ घर नहीं ली जा सकती, मैं ऐसे सपने कदे ही नहीं देखना चाहती, जो सच नहीं हो सकते, मैं तुम्हारा दिल नहीं दुखा सकती, दुबारा आप मुझसे मिलने की कोशिश मत करना, आज के जमाने में तो लोग विदेश पढ़ने जाते हैं, लेकिन तुम वहां से यहां पढ़ने आयो हो, दास्ता थोड़ी लंबी है सर, या रोक, रोक, अरे मैं मेरा रोल नंबर भूला, तो तुछे बतारा चाहिए था ना, इससे बचके रहना, यहां पर इसका राव चलता है, फिछरे हफते इसने मुझे भी बहुत मारा था, अगली बार रोल नंबर भूला ना, तो तेरा रोल काट दूँगा, यह पूर्णा की धांदली दिन बादिन बढ़ती जा रही है, अगर ऐसे चलता रहा तो कॉलेज से अपना रुसूख बिल्कुल खत्म हो जाएगा, अब तो उसका टकला फोड़ना ही पड़ेगा, ए लल्ले तु गल्ले से चिल्लर निकाल और बाबु भाई की दुकान से तलवार खरीद डाल, आज उसकी मुलाकात माथ के फरिष्टे से करवाएंगे, और उसका गेम बजाने के बाद वेकेशन पे जाएंगे, और वहां जग तो कोई है अब कोई भी हो होता रहा हमको क्या पूर्णा को मैं देख लोंगा, उसे मेरे हवाले कर दो मैं उसका टकला फोड़ने आया हूं और फोड़के ही जाओंगा, तू सिर्मत खुषा ने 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 तुम्हें मेरी बात समझ में ने एक मिट्र को सिक्का जो भी टॉस जीतेगा पूर्णा उसका हुआ पूर्णा कोई ट्रॉफी है जिसके लिए टॉस उड़ेगा पूर्णा सिर्फ मेरा मेरा टेकी बोरिव जला शान्ति रख चले काम करते हम तुम दोनों मुकाबला करते हैं जो जीतेगा वो पूर्णा का ढोल बजाए अब जब मैं जीती गया हूं तो मुझे मेरा इनाम लेने दो तुम्हें देखकर कोई अंदाजा नहीं लगा सकता कि तुम इतनी अच्छी धुलाई करते हूं तुम हमारी टीम में शामिल हो हम चलते हैं खतामा अब दिल पे मत लेना अब है सिक्का निकाल के जेम में डाल होश आएका तो फकीर को दे डाल अरे दोस्तो हुकम भाई कल काई पूर्णा को छोड़के मेरे पीछे मत पड़ जाना इतना वक्त का है भाई लिखा बड़ी का काम है बिजनस कौन समालेगा अब हो है वो बुझते वो दिये को साथ उठाके चले इधर ही बुझत तो अंधेर हो जाएगा अगर तुम हिफाज़त नहीं करते तो पताने क्या होता यह वही शक्स है न इन्हें क्या पता होगा यह तो खुट टल्ली थे वसे यार तुम भी लाजवाब हो तुम जानते थे कि वो तुम पर हमला करने वाले फिर भी तुम नशे में धूत हो गए और बॉइस कम से कम तुम तो होश्या रहते होश्या रहते तो दारू थुड़ करने वाला है ऐसा खाफ कि उनकी पैंट की लिए हो जाए उनका उठना बैठना सोना सब हराम हो जाए अमें यही तो चाहिए तुम्हें अपना स्टाइल थोड़ा बदलना चाहिए तूड कोई तकलीफ है मुझे अभी तक होस्टल में एडमिशन नहीं मिला है ठीक है मेरे स को अंदर बन करके ताला मार लो आग भी लग जाए तो दर्वादा मत खोला है यह देखो मेरी इतनी बड़ी हवेली है और यह यहां बैठके नाखुन काट रही है चल अंदर जाओ अरे मर गये हैवान आगे चल चल अंदर जाओ अरे जल्दी जाओ अंदर और वीर और सिर्फ अबी प्रताब रहां अभरी झाला मेरा दफ्तर जाने का वक्त हो रहा है चैने बना दूँगी आफ ड़त चले जाइए ध के वह को क्या मैं यहां पर बिर्यानी बनांगा कॉफी बनाओंगा भट्ट्यारे काम में पहले से करता इनके प्रीमें कुछ कर दूंगा बस तू अंदर जा अंदर जा मोला ना जा थी कि निए अपना खास है रहे एक काम कर तू अपना डेरा वहीं डाले इसकी तो जाए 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 पूर्णा भाईया पैर हटाई चाहे रखनी है यह तो अपने साथ टेंपो बर के सामान लेकर आया है खाने पीने और नाने दोने सुखाने का एक्स्ट्रा लगेगा ना भाई इसका खर्चा भी तूई देगा कोई भी चीज खाली जारी हो और अगर तुम चड़ गए तो तुम्हें सवारी के पैसे तो देने पड़ेंगा मेरे भाई तो यहां भी GST के साथ पर से लगेंगे अरे प्रताप कल मेरा जन दिन है जश्न होगा अपनी साली को लेकर आ जाना जो कुम सरकाद लिया हूंगा कि सालगेरा मुभारक भाई पूरे खांदान का विश्कर दिया विश्करने की दरवत नहीं है नहीं है अब कि अब है कि सॉरी धक्का दिया नहीं कोई लग गया थांच्यू अपर नाइस लीपर है अजी ये माई पर लिए धक्का मुक्का सॉरी धक्का ने दिया इस ओके ओ हो सुपार्ब अब ने देखा मेरी जिन्दगी जहनुम बन गई है वो घर आपका है तो आप इतना उससे ड़ते क्यों है डास्ता पुरानी है पहले हम शेर हुआ करते थे अब गीदर बन गई है यह तंबू मैं बंबू यह क्या है बुझी वी सिक्रेट है तो यहां क्या कर रही है आश्ट्रे रखते नहीं हो तो कहां फेकूंगा अब तेरे लिए आश्ट्रे लेक्या हूं इतना बड़ा शामा है तू यह तेरे बाप की जोपड़ी नहीं एस वी आए मैनेजर वीर प्रताब की हवेलिये बे और मैनेजर का मतलब समझता है तू मैं भी नहीं समझ पाया लेकिन आज के बाद अगर चूले के इलावा ऐसा धुआ दिखा ना तो तुझे इस धुएं के साथ धुंदला कर दूँगा यहां से यह तो वीर प्रताब तू रात को पीता है कि दूरता क्या घुषर दूगा अब है उटले चल सच में अपने ऐसा किया बिल्कुल करना पड़ा साली की घातिर उसके दिल में खौफ पैदा करना था इसलिए सब करना पड़ा कल की दिन उसकी शादी होगी मुझे उसकी इसकी पढ़ी उसे मुझे क्या पूरे तीन है यह कोई रेल्वेस सेशन नहीं है कि जब मर्जी आया और गये कैसा नमा कूल है तू एक जवान लड़की अंदर है तीन बज़े उटके तेरे लिए दर्वादा खोलेगी वह कहां जा रहा है तू अरे चोड़े कहीं के बात सुन मेरी अगली बार रहे नहीं दिया इस बास सबक तो मिल गया कि भाड़ोत्री को भाड़ोत्री की तरह रखना चाहिए नहीं तो वह भाववली बनके सर पे टांडव करेंगा जुल्म बरदाश्ट नहीं होता है घुटन होती है आदमी अंदर ही अंदर तरपता रहता है आप फिकर मत कीजिए पूर्णा बहुत पसंद है हम उसके साथ डांस करना चाहोगी है अज तुम्हारा बात रहे हो और तुम यहां बैठे हो अकेले जाम पी रहे हो सोशल डिस्टेंसिंग है बे तुमसे कई लोग दोस्ती करना चाहते हैं पर तुम्हारा रवय थोड़ा ठीक नहीं हर वक्त इश्क करके देखो जिंदीगी समझ जाएगे शाल वी डांस अफकॉस बेभी हुआ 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 है लगाला लाएज दांस कम एशर्मा उमर्ट अप उनका नाम मत खराब कर ना कम आउन शर्मा के रहा है यह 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 अब यह कल मैंने पडोसी के डॉगी की रोटी चीन कर गाया वह यह अब। हो मधड हैं तो तु महार की है यह यह न है भी अबॉच याफर को यह वह मधडवी को है बूला इंख सौरड़ है कोफी के लिए भी जिसकी सजा पैसे देकर कर रहे हैं मैं पूर्ना बदल गया है वीर परसाजी रख लीजिए काश तुम्हें यह बदला मेरे जाने से पहले आता पूरी कहां जा रहे हैं अंधेर नगरी मेरा ट्रांसुर हो गया है कहा हूँ यहां से इस दिशा में 500 किलमेटर ऊपर और 300 किलाड मैं तो उसे गाउं काउं हूं लाड़ को तुम तो आप वहां रहेंगे कहा इतनी बड़ी हवेली भी नहीं कोई स्टाफ कॉर्टर मेरे होते हुए आप कोड़ोस में रुकेंगे आप सिर्फ मेरे घर में रहेंगे तकलुफ मत करो एक सेकंड लिए बड़ा कमरा रखने हमाँ बैंक क्वाटर्स तो एक बहाना है असनी मकसद तो इसके घर के अंदर घुसना है मैंने ये ट्रांसफर खुल अपने पैसों से कराया है और जो नुक्सान इसने मेरा किया है ना वो माक कसम मैं इससे वसूल करूँगा बोलना नहीं इसको आप आपके रहने का इंदिजाम कर जो तुम्हारे इतने अच्छे ओफर को ठुगरा दूंगा क्यों क्या केते हो सही का आना तुम्हारा अफर सर आखों पर फिकर मत कर सब ठीक हो जाएगा हाँ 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 हाँआ दुम्हाँ है इसको खालो बूल्ड़्ड़्प कर दोसको कि अ और लुड़्ड़्वी अ आच्छे प्या आएत्या रिष्चे अ आइए भाईया आज इंतकाम किया को ठंडा करेंगे पलके बिल्कुल मत छपकाना देवा के कुर्गों को आपके सामने काटूंगा एक बाद छोड़ को देख मुझे पताता हूं छोड़ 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 जब तक उस देवा के खांदान को खतम ना कर दूँ इंतकाम की आग मेरे सीने में जलती रहेगी छुटियों में मैं गाउं जा रहा हूं तुम क्या इटली वापस जा रहे हूं एक महिने के लिए इटली क्या जाओंगा चला जाओंगा यहीं कहीं आसपास नागपर हैदराबाद खंडाला लोनावला वगरा तो फिर मेरे गाउं चलो लगता है इसने कभी ना बोलना नहीं सीखा कुछ तो गड़बड है दोस्त लगता है तुम्हारे आने की खुशी में आज बड़ी दावत होने वाली है आजा प्रणाम पिताजी यहां का माहौल ठीक नहीं बड़ी सावधानी से कहीं भी आना जाना जी पिताजी यह मेरा दोस्त जा है नाइस टू मीटियू सार अरे बागल है क्या यह विदेश से आया चलना अंबर चल बड़ा मा क्यों रहे अब जाके हमारी याद आई पढ़ाई में साधा गूम हो गया है अरे नहीं माल यह मेरा दोस्त जै है हाई आंटी इतने वक्त बाद एक पूरी हिंदुस्तानी फैमि ठीक है मा चाची कैसी है आप ठीक हूं तुम कैसे है मेरी चाची चाची मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि पूर्णा की इतनी खुबसुरा चाची अनली वबल मेरे ताओ अलो अंकल अरे भाईया मांसा तू का बाई मुझे तो एक हफ्ता हो गया है इतने अच्छे कपड़े खुब जच रहे हैं कि मेरा दोस्त जै है मेरी बहन मांसा ताओ जी की बेटी है हाई मुझे में बदलाव इसी की वज़े से आए आजा चाचा ये मेरा दोस्त जै है हाई ये गाउ है बड़ों के साथ यहां अदब से पीश आते है सॉरी डूट है इतरा मेरे बाबा और चाचा से फासला बनाए रखना समझा चल जैं करना जाती हो I want to see you happy हस्ती वे तुम पेहद खुबसूरत लगती हो मैं समझती हूं लेकिन बाकियों को बदलना ना मुम्किन है वो भी इंसान ही है अगर कोशिश की जाये तो इंसान बदलते भी हैं आई इस कतल के पीछे माधव के सिवा किसी का हाथ नहीं हो सकता उस माधव को ऐसी माध दूँगा कि कोई इस गाओं की और देखने की जुरत नहीं करेगा नमस्टे नमस्टे को जो यहां परताब इतनी देड़ तक बाहर क्या कर रहाए थे परताब नहीं दद्थ रहा है इसलीए रजह से पहुंचा क्या रहा हूँ आप मेरा इंतजार कर रहा थे work नहीर इंतोर नहीं कर रहा है पढ़ूस के गहां वालों को खबर मिदी तुम जा कर मुहाद दो लो और खाने के लिए आ जाओ जीव दद्धी ओके बाई ब्रो अब तु सही वक्त देखकर मेरे घरवालों को मेरे प्यार के बारे में इतला कर दे प्लीज अभी अभी तो प्यार हुआ है थोड़ा लुट्फ तो ठाओ और रिताप जी ठीक तो है ना आपको घर पसंद आया ना हमारा फंशन दो थिर कह हम और क्यों ऐसा तियुक्त ब्रॉत जानत व॔र में सुभा मुर्गी drod नेन खुलनी चाहिए कोयल की कुकू और मैना की मह मह सुनाई देनी चाहिए बिट्टी की भीनी-मीनी खुजबू आनी चाहिए तो यहां पर ऐसा है यहां पर यहां पर तो मार काट गाली गलोच तोड़म ताडी ऐसा चल रहा है जैसे मुझे गुराओ की सजा दिल रही हो मु निकलती है चारों खाने चित हो चुके हैं पूछने पर जवाब मिला कि यह हमारे खातिर्दारी का एक नायाब तरीका है उन लोगोंने बहुत मारा बंदू नमस्ते मालिक नमस्ते सरकार हां क्यों आयो यह पदमा है मेरी बेटी इसे दसवी कक्षा में बहुत ही अच्छे नंबर मिले हैं इसका इंजिनियर बनने का ख्वाब है मैं इसके दाखिले के लिए इंजिनिरिंग कॉलेज गया था वो डोनेशन मांग रहे हैं अगर आप मै पढ़ लिया कल से वक्त पर मा के साथ खेत में काम करने आ जाना इस घर में सब उखड़े वे क्यों रहते यार महबबत इंसानियंसे कोई बात ही नहीं करता मेरा वक्त बरबाद मत करो चलो आप जाओ थिर ही खौईशे कि ये भी मेरी तरह बदल जाएं देखो मैं क्यों बदला सिर्फ एक लड़की की वज़ा से लेकिन इनको बदलना नाममकन है चलो नाममकन तुझ आनता नहीं है मेरे लिए कुछ भी नाममकन नहीं है दोस्त यह यहां किस ली आई है शायद पैसे की ज़रूरत होगी तेरी यहां आने की बज़े क्या है क्या बात है बोल मेरे लाक मना करने की बावजूद भी मेरे पती ने आपका साथ नहीं छोड़ा आप ही कि कहने पर दिवा से उन्होंने दुश्मन ही मोल ली और अपनी जान गव है वो अपने बाप की तरह आपके साथ जुड़ गया मुझसे कह रहा था कि वो अपने बाबा की कातिलों का बदला लेगा मुझे कोई बदला नहीं चाहिए मालिक वो आपकी बात सुनता है उससे कहीं कि ऐसा कोई कदम ना उठाए वो एक मर्द का बच्चा है और इंतकाम स जरूर लेगा चल जा अगर उसने जान गवादी तो क्या मैंने उससे इसलिए पाल पोस्के बढ़ा किया कि वो उम्र भर तुम्हारी गुलामी करे तुम्हारे लिए अपना खून बहाए मुझे आर्गेज मन्जूर नहीं आपसन वो मेरे साथ ही रहेगा और अपने बाप क मैं कातिलों को जहन्नुम बेजेगा अगर किसीने मेरे काम में टांग अलाने की कोशिश की तो उसकी टांगे काट दूगा मैं तो बारा इस गेट के अंदर आने की जुरत्ता करना पुरी पुरी पिटा वो तेरा भाई भाजी पुरी का है आस पास ही होंगे देख लीजे शहेद से जैसे मक्षी चिपकती है बिल्कुल वैसे ही फोन से चिपका रहता है तुम्हारे जै भाईया का है यह भी खातरदारी का तरीका है क्या वजा बताओगी मारने की मूर अच पूरे घर में सब लोग अजब है और यह घचब है जै बंधू अब मैं इस घर में नहीं रहूंगा यहां की सालें नहीं वाइलेंट है तोबा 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 जो गुट्टी इसको पिलाई है ना तुने वो पूरे घर को पिला डाल तूब प्लीज मेरे बाप औरे आपको किसी को खबर होगे की वो मेरी साली है तो मैं किसमर्स के दवाऊं चचा शुक्रिया दॉक्टर साहब आप मर्ज की नहीं मेरे हर दर्थ की दुआ है जी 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 मैं खेट से आ रही हूँ फातिमा ने जहर खा लिया है उसे अस्पताल लेकर गए है माधो ने उसे कई बार समझाया कि उसका बेटा वापस नहीं आने वाला पर वो समझी नहीं अब खुद ही भूगते लेकिन जी जी चलो हम आप अस्पताल चलते हैं आओ भाई जब पडोस की गावालों से बदला लेने जाएंगे न तो मुझे भी साथ ले चलना वो बोली को नीचे उतार चल अरे चल दी उतार चल कहां चलो कि धर ले जा रहा है इसके माने जहर खालिया वो अस्पताल में भरती है भाई मेरी अम्मी को कुछ नहीं होगा न वो ठीक हो जाएंगी न उनसे कहना के तो आज इसी पल से अपने गुजरेवे बात के लिए नहीं बल्कि अपनी मा के लिए जिएगा वो यकीनन ठीक हो जाएगी अम्मी अम्मी आपने ऐसा क्यों किया अम्मी मैं वादा करता हूं आप से आप जो कहेंगी मैं वही करूंगा मैं इसी वक्से माधव भाया का साथ छोड़ रहा हूं मेरा यकीन करो अम्मी भाई भाई आप ही अम्मी को समझाये ना जैसा अम्मी कहेंगे आज से में वैसा ही करूंगा यह आज से आपके कहीं मुताबिक जिंदकी कुझारेगा किसे और गाउं में जाके इसे पढ़ाईए लिखाईए और एक काबिल इंसान बनाईए नहीं नहीं पीटा यह पैसे मेरी तरफ से नहीं यह पैसे पूर्णा के पिता ने बिजवाए अब में दिल कर रहा है कि दोड़ के सीधा तुमारे पास चले है मुझे बड़ी जोर से एक बात कहनी थी मेरे घर में एक ही सेल फोन है मैं नॉन स्टॉप अपनी बीवी से बात करने के लिए फोन ट्राई कर रहा हूं लेकिन करेक्शन कई और लगा हुआ है यह ऐसा कौन सा बुद्धा जो खतम ही नहीं होता अंकाल फ्यूचर प्लानिंग कर राय करने दीजिए आप जाके फोन मागी देदेगा ठीक है नहीं जाने दीजिए लुंगी कसके जाता हूं भागने में असानी होगी हरे मेरा भरोसा करो मैं तुम्हें अपनी राणी बना के रखोंगा सच में कौने पे एक सकिन वो क्या है कि बहुत दिनों से मैंने अपनी ओनली वाइफ से बात नहीं की है एक कॉल करने दो एक सकिन रूगा मादवी तुमारी बड़ी बहन कैसी है अरे मैंने प्रताप जी पूछने वो दोनों मजे में तुम्हें बिलकुल याद नहीं करने अब जाओ जाओं तो जाओं का हाँ बोलो स्वीट हड़ कहना मैं भी सलामत हूं हाँ प्रताप जी भी सलामत है हाँ बोल दिया बोल दिया हाँ चाहाँ नहीं छड़ूंगा तुझे कहना कि मैं फोन करूब करूंगा मालेक मालेक क्या हुआ आज तक मैं यह सोचती आई हूं कि आप लोगों को किसी और की फिक्र नहीं है पर आप तो हम जैसे बेबसों का सहारा है मसीहा है मेरे पती का कतला आपकी वज़े से हुआ बस इसलिए मैं आपको आज तक बद्धुआएं देती रही मुझे हैसास हुआ कि आपके बारे में मेरी सोच गलत थी अब मैं यह दुआ करती हूं कि आपके परिवार पर कोई मुसीबत ना आए आपके वज़त से मेरी बेटे की जिंदकी सवर चाहेगी और मेरी बेटे की काम्याभी की पीछे आपी का हाथ होगा आपने इसे नई मंजल दिखाई है मेरी बस यही दुआ है कि आपका घर परिवार हमेशा खुशियों से भरा और आबाद रहे नमस्ते मैं अपने बाप के कातिलों से बद्ला लेना चाहता था लेकिन उस जुनूर में मैंने अपनी अम्मी की ना फर्मानी की जिनके पैरों के नीचे जन्दत होती है अब मैं दुबारा कभी असा नहीं करूँगा पहली बार किसी ने हमारे खांदान को दुआइं दी हैं आज तक हमें सर बुरा ही समझा जाता था किसी ने आज हमें भला कहा मुझे अच्छी तरह पता है इसके पीछे तुम्हारा हाथ है मसिया बनकर तुम गए और आगे हमें कर दिया अंकल ये लोग आपके लिए काम करते हैं उनके परिवार का गुजारा आपके रह्मों करम पर है अगर एक अंजान आदमी उनकी मदद कर दे तो उसे ज्यादा से ज़ादा क्या दे देंगे बस उसका शुक्रिया आदा कर देंगे लेकिन यही काम अगर आप करेंगे तो उनकी नजरों में आपका ओधा उन्चा हो जाएगा जानते हैं गामवाले अपनी हर परिशानी लेकर आप ही के पास क्यों आते हैं इसलिए नहीं कि आप रईस हैं बलकि इसलिए कि आप इस परिवार के सबसे बड़े हैं अंकल ताकत लोगों को दबाने या काबू करने से नहीं आती हैं आपकी वज़े से लोगों को मिली खुशी से आती हैं हम तब महान नहीं कहलाते जब हमारे कहने पर लोग अपनी जान लुटाते हैं हम महान तब कहलाते जब हम उनकी जान बचाएं जो हमारी खातिर जान देने को तयार हो हाई जय हाई कल तुमने किया वो वाकी काबिले तारीफ है तुमसे एक सवाल पूछना चाहती हूं सच-सच बताना हूं तुम यहां आखिर किसले आया हो मैं इस गाम और इसकी खुबसूरती को देखने आया हूं तो ठीक है मैं खुबसूरती दिखाती हूं तैयार हो जाओ अच्छे नजारों के लिए अब बताओ मुझे यह नजारा कैसा है वाह क्या खुबसूरत जगह है कितना बढ़िया होता अगर तुम समझ सकते कि मैं किस नजारे की बात कर रही हूं और यहां देखो कितना हरा भरा है ना हां बहुत अच्छा है कितने हरे भरे खेट है ना खेट हां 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 वो भी कावी हरे है अगर तुम्हारी आँखों को ठंडक चाहिए तो यह देकर ठंडक पहुंचा सकते हो इस नदी के पानी से आँखों को बहुत ठंडक मिलती है अब इस जगह को देखो कितनी खुली-खुली है ना बस अब इस बंजर जमीन को थोड़े पानी की ज़रूरत है अरे तभी तो यह सार इसके लिए तो हल चलाना पड़ेगा आज काफी सेयर कर ली बाकी का गाउं किसी और दिन देखते हैं ठीक है पेटा सुना जी मालिक गाड़ी में पैठो अब जो भी दाखिले होंगे सिर्फ डोनेशन की बुनियाद पर होंगे जी सर आप यहां आपने क्यों तकलिफ की मुझे हुकम करके मैं आ गया होता यह हमारी बच्ची है इसने कहा था कि पढ़ाई लिखाई में कुछ नहीं रखा लेकिन इसने हमारी बात नहीं मानी पूरे जिले में अववा लाईए इसके खौईश है कि यह तुम्हारी कॉलेश में पढ़े ताकि अपनी जिन्दगी में कुछ हासिल कर सके और तुम्हारे कॉलेश का नाम रोशन करे जनाब एक भी सीट खाली नहीं है सिर्फ डोनेशन सीट्स ही बची है डोनेशन? वो मैं खता ही नहीं दूँगा अरे इंसानियत भी कोई चीज होती है कि नहीं? सुनो, किसी भी तरह इसका दाखिला होना चाहिए आई बात समझ में? देखे, अगर मैं ऐसे सीट्स बाटता रहा तो कॉलेश कैसे चलेगा? तालीम को धंदा बना रखा है? शराब की दुकान खोल लो, मोटी रकम कमाऊगे कल से यह यह यहाँ पढ़ने के लिए आएगी इसे देखकर दूसरे गरीब बच्चों की भी पढ़ने की खौईश होगी बार बार यह समझाने में यहाँ नहीं आऊँगा बेटा, खूब मन लगा कर पढ़ो और इसकी तरह बनो शुक्रिया मालिक मांसा के लिए एक लड़का देखा है, लड़का अच्छे खंदान का है कल वो लोग देखने आएंगे मुझे अभी यह शादी नहीं करनी, इतनी भी क्या जल्दी है शादी करना तो हर लड़की का खुआब होता है, तुझे तो खुश होना चाहिए आप तो कुछ बोल दीजे न, आप मुझसे प्यार करती है यह नहीं करती, मुझे इस शादी के बार में बताना भी जरूरी नहीं समझा, इस बास से मैं भी अन्जान थी, यह सब तुम्हारे चाचा का फैसला है जे, तुम्हें पता है जे, चाचा ने मेरे लिए रिश्टा देखा है, पता है, तुम्हें क्या हो गया, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, लड़का सिर्फ तुम्हें देखने आ रहा है, शादी करने नहीं, जो हो रहा है होने दो, बाद में देखते हैं, मेरे रहते गबराओ मत, टेकेट इजी मेरे बड़े भाई साब, तुम्हारे होने वाले सासुर माई गनबत राव, इंट्रोडेक्शन का मोताज नहीं कल रात ही छे लोगों को टप काया है अरे परताप, कहां जा रहे हो? परताप नहीं दद्दू, परताप, दफतर जा रहा हूँ आज घर में महमान आये हुए हैं, इनसे मिलो ये गनबत राव जी हैं, मांसा को देखने आये हैं नमस्कार जी, दोस्तों के साथ आए, ममी पापा को साथ नहीं लाए शादी आप उनको करनी है, आप उनके ममी पापा को नहीं ओ, इसे बहुत गर्मी हैं इतना वक्त नहीं आप उनके पास, लड़की को जल्दी बुलाओ, दुश्मन को भनाख हो गई तो लफड़ा हो जाएगा दिखने में ठीक ठाक है, नाम बता, मांसा, नाम भी चल जायाएगा, आप उनका पत्राव, अब चल जल्दी से कॉफी बिला, दे दो इसे कॉफी, बहुत खूब, इसका गुरूर अप उनके जैसा ही चाहे कितनी पड़ी लिखी है, दस्तखत कर लेती है फॉरण से MS किया है मतलब दसवी भी नहीं पड़ी क्या आप लोग कहां पाए जाते हो शांती नगर से वहां रिष्टे के लिए लड़की उपलब नहीं नहीं भाई कहां तक पड़े हैं एकदम अगुटा चाप है, फिर भी उनको दसवी पास लड़की चाहिए, तुझे कोई तकलीफ है प्राब्लम मुझे नहीं शादी के बाद होगी अब उनको लड़की जच गई है तस्मीर कूरियर कर देना, अम्मा को दिखाऊंगा अम्मा देखके अचाहर डालेगी शादी तो इसे करनी है चलता हो त्रहाती गवार कहीं का क्या ऐसे नमूनों के लिए मुझे पड़ाया लेखाया ममी, ममी आखिर आप चुप क्यो है, कुछ बोलती क्यो नहीं है तेरी जो पढ़ने की ख्वाहिश थी, उसे मैंने ही पूरा किया है लेकिन इस घर की ओरतों को कोई फैसला लेने का हक नहीं है लड़का कितना बैतरीन था ना, लंबा, चोड़ा और मुझो वाला पसंद है तो खुद ही कर लो न नाम में क्या है? गणपत राव, यह भी को नाम है नर्सिमा राव या बाजे राव होता तो अच्छा होता लड़का बड़ी गाड़ी में घूंता है, सफेद पोशाग पहनता है, काला चश्मा पहनता है राव के नो प्रण्ट अपाणिबल्म मोंसे लेंगे, लेकिन उसके साथ में को आदमिय आया थे उन्हें देखा आतंगे उससे पता चलता है कि उसके काफ़ी दुष्मन है तो वो है तो उसे जान को खत्रा कैल कैसने भी ऑगा हो जाएगा लेकिन अगर वो कहीं अपाहिज हो गया और एक जिंदा लाश बनकर रह गया तो क्या आपके एक गलत फैसले से आपकी प्यारी शहजादी के जिंदगी बस जहन्नम बनके रह जाएगी और कोई प्रॉब्लम नहीं उस लड़के में वो लड़का एकदम शानदार है नो प्रॉब्लम शुब महूरत अगले महिने की सत्रा तारीख को है पंडी जी ने बताया बहुत अच्छा दिन है मांसा के इस रिष्टे से मुझे एतरास है मांसा पड़ी लिखी है उस लड़के के साथ अपनी पूरी जिंद्धी नहीं गुजार सकती लड़का कम पड़ा लिखा हो तो भी चलेगा लेकिन मैं मांसा की जान जोखें में नहीं डाल सकती हर्गिस नहीं तुम मांसा की माँ हो अगर इस रिष्टे से तुम नाखुश हो तो कोई बात नहीं हम इससे बहतर लड़का ढूड़ें तेरा उसका चक्कर है क्या तुझे उसने पपी क्यूं दी एक राज की बात बता हूं मैं उसे इटली से जानता हूं इसी वज़े से यहां पे आया हां ऐसा ही कुछ समझ लो यानि उसके भाई को बख्रा बना के तुमने अपना उल्लू उशिदा किया इस घर में घुस्मे के लिए क्या दिमाग है चाचाप का खांदानी दिमाग माले हैं लेकिन तुम्हें कम नहीं जो रस्ते में आ रहे उसे लपेट रहे हो इस बिचारे जिंदा लाज को भी नहीं छोड़ा तुमने भाई बड़े शातिर हो मिया याद रही सब को लबेटे में ले ले लेना लेकिन इस को छोड़ते ना शिकार आप ही थे क्या लावा पूल गई का मुझ पे क्या रहा है तुनामी के लपेटे में वह सब को ले रहा है बाद में मेरा कॉलर मत पकड़ना आई लव यू टू तायर बंक चरो गया भाई जल्दी से कोई मेंकानिक लेकिया नमस्कार भाईया आगे तक शोड़ दे आही ही तेवा क्या पी आ रहे है चल तेख भगा चल भगा भगा आज तो नहीं बचेगा हाँ हुआ हाँ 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 प्रूफट प्रूछ हर बार तक्दिर तेरा साथ नहीं देगी तो यह कैसे आया हैर कट कराने क्या था शहर बाल बाल बजगे डूड अगर कई पकड़े जाते तो क्या होता अब हमला करने की बारी हमारी है ना एक एक को काट डालूंगा आप आप कहें तो एक सला दों आपको वो अब इस ताक में होंगे कि आप उन पर कब हमला करोंगे हम अगर अगले पचास साथ साल तक उन पर हमला ही ना करें तो वह पिचाने डरके बारे वैसे मर जाएंगे कैसा लगा आइडिया बढ़िया है ना यह चक्की तो 24 घंटे लगातार चलती रहती है यह चलती है तभी तो रोटी मिलती है खाने के लिए क्या आप लोग दिन रात किचन में डाल आटा चावल के पीछे लगी रहती है बस नॉन स्टॉप तीन सो पैसट दिन चक्की पीसिंग पीसिंग अरे कभी-कभी आराम भी लोगों को जानते ही हो दो रोटियों से कुछ नहीं होता भर भर के खाना खाते हैं अरे इसका मतलब यह थोड़ी है क्या आप दिन रात खाना पकाने के लिए अपनी हड़िया तोड़े हर रोस आप सुबह उटके नाश्ता बनाती है उसके बाद दोपहर के खाने में क्या जाए यह सोचने लगती है दोपहर का खाना पक गया उसके बाद ठीक उसके बाद शाम के चाय और पकड़ों के तेहारी में जुड़ जाती है फिर होती है रात के खाने के लिए सब्जियों से माथा पोड़ी अगले दिन फिर सुबह उटके वही कोलू के बैल की तरह शुर मेरा मतलब था पिकनिक जाते हैं घूमते फिरते हैं थोड़ा मजा मस्ती करते हैं सच में बहुत मजा आएगा पिकनिक मैं कोई आप से एवरेस्ट पर जाने के लिए करा शादी के बाद सिफ तीन दिन तक तिरुपती जाना हुआ था तब से यही हूँ तिरुपती तो गई सच में बहुत मजा आएगा मान चाहिए ना अच्छा बाबा ठीक है तू जाके अपनी चाचा से इजाजत ले जा हाँ ठीक है प्रताब जी हम सबको एक महीने के लिए चट्टी पर लेकर जा रहा है जूँ वेलकम टू इसे बक्री बनाया जा रहा है इसलिए ज्यादा चेह सब्सक्राइब करें देख रही है कि अब इस साल से आप इस कुर्सी पर बैठे बैठे ठक गए होंगे न कि चलिए अंकल आज बाहर चलते हैं और देखते हैं कि बाहर की दुनिया कितनी खुब्सूरत है भाई उसे यकीन के साथ मालूम था कि आप वहां जाएंगे इसलिए पूरी तैयारी के साथ उसने हमला करवा है चाचा काफी वक्त से हम लोग एक साथ कहीं बाहर घूमने नहीं गए हैं चले ना चाचा किसी पिक्निक के लिए चलते हैं चाचा प्लीज मान जाएए ना प्ल वरा पिक्निक जाने का खयाल भी आया तो टांगे तोड़के घर में बिठा दूँगा दफा हो जजा अंदर दुमी जाओ जल से जल देवा के खांदान का नाम उने शान मिठा रहोगा एक बच्चा भी नहीं बतना चाहिए हम सब मत्था ठेखने के लिए शंकर जी का मंदिर जा रहे हैं वहां से लौटने के बाद विर्जु काम को अंजाम दे देगा देवा अपने परिवार के साथ शंकर जी के मंदिर के लिए रवाना हो गया है काट कर फेग डालो एक एक को भाई हमारे आदमियों ने उन सब को ऊपर पहुचाने का पूरा इंतजाम कर दिया है एक बाद गाठ पांदे बच्चा बुज़रुग सबको ऐसी मौत देना कि उनकी रो भी काप उठे अगर एक पे बच गया तो तेरे टुक्ले कर डालूँगा समझ गया बाई आप चिंता मत करो ऐसी मौत दूंगा कि लोग उम्ब्रभर याद रखेंगे कि अगई बास प ठाम कि अगें कि अ, कि उनक कि वभली बास कि तेरे बाद looks restart प्राजीत, मेरा पोन क्यों नहीं उटाए? क्या हुआ है उसे? भाई, फिकर मत करो, बस कोची बलों में देवा का सिर खाट के आपके कदमों में डाल दूगा जरूर कोईन कोई करबाए झाल पड्यूट इघाँ अरे फोन क्यों नहीं उठा रहा था जल्दी बता डेवा का पुरा खांदान खत्म कर दिया ना अबे बोलना बोलता क्यों नहीं मेरा परिवार सलामत है भाई भाई क्या हुआ भाई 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 क्या हुआ भाई भाई क्या हुआ आपको बोलो कुछ उनके पचाव के लिए ये नया शक्स को ना गया जो भी है खूंखार है भाई चुपकर उपर वाले के करम से हम सब सलामती से घर आ गए नहीं बिलकुल नहीं उन हैवानों से हमारी हिफाज़त सिर्फ जैने की होगी वो अपने किये पर शर्मिंदा है इसलिए हम से छुपकर हमारी हिफाज़त कर रहा है जिन्दगी में पहली बार मैंने आज मांसा को इतना खुश देखा है और वो खुश जै की वज़ा से है मेरी नजर में तो मांसा की शादी जैसे करा देनी चाहिए जै की आने के बाद ये घर खुशियों से भर गया है क्योंनों हम मांसा की शादी जै के साथ करवा दे तो हाँ पापा जै मांसा को हमेशा खुश रखेगा मैं तुम्हारे बारे में नहीं जानती बस इतना जानती हूं कि जब तुम पास में होते हो दिल खुशी से जुम उड़ता है तुमने मेरी जिन्दगी बदर दी I love you अब तुम ही मेरी जिन्दगी हो मान सा मैं तुम्हें हर पल खुश देखना चाहता हूं और इतना ही नहीं मैं तुम्हारे परिवार को भी खुश देखना चाहता हूं तुम्हें पता भी है मैं कौन हूं तुम्हारा खांदान जिस देवा के खुण का प्यासा है मैं उसी देवा का बेटा हूं तुम जिस जय को देख रही हूं वो एक नया जय है पुराने जाए से बिलकुल अलग, वो जाए तो कब का खत्म हो चुका है, उसकी तो दुनिया ही अलग थी वहाँ येलो फ्लार्स थोड़े कम लग रहे हैं, अनीता, येस मैम, वहाँ थोड़े फूल ज्यादा लगाना, थोड़ा अच्छा रहेगा, ओके मैम अशोक, जाओ ज़रा एंट्रेंस की तरफ चेक करके आओ, जी मैम, ट्यूलिप अभी तक नहीं आए, जैल आता ही होगा, ओके मैम तुम्हारा कुछ अता-पता नहीं रहता, फूल लाने में इतना वक्त कैसे लग गया, मॉम, गुलाब और मोगरे के फूल तो मिल जाते हैं, पर ये ट्यूलिप के फूल थोड़े मुश्किल से मिले, वहाँ ने मनाना कोई तूम से सीखे, अनीता, ये ट्यूलिप्स लगा ये ट्यूलिप्स लग रहे हो, मैडम, शहत पे मधुमक्यां चिपक रही है, ये प्रोजेक्ट दुनिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट होगा, हाँ, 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 एक्स्क्यूज मी गोल्स, अरे, मेरा हाँ छोड़ो, सब तक तर फिर से वहीं जाकर खार होगे है, ब टुले का बाप कुछ जयादा नाटक नहीं ए चुपर, यह साफ करता हूँ, मेरे खुसमत, इसा आसे करने वाला कोई नहीं । मेरी किसमत अच्छी है मेरे साथ ऐसा करने वाला कोई नहीं मॉम आप ठीक है बता ये मा मुझसे खता हो गई मुझे तुमसे ये राज नहीं चुपाना चाहिए था तुमसे पहले ये जिक्र कर देना चाहिए था कि तुम्हारे पापा जिन्दा है जब तुम मैं इस दो साल के थे तब मैं और तुम्हारे पापा मुंबई मेरा हा करते थे दिवाले की छुट्टियों में हम तुम्हे लेकर उनके गाउं गए उस वक्त आगसी रंजिशों की वज़े से दोनों गाउं में अक्सर खोन खराबा हुआ करता था दोनों गाउं जहननम बन चुके थे हमारी आखों के सामने ही तुम्हारे दादा का बड़ी बेरहमी से कतल कर दिया हाया हमारे हाथ में सिर्फ एक ही लगा है बाकी सब वहां से बज़के भाग गए अगर उस खांदान का एक भी शक्स बज़ गया तो वह हमसे बदला जरूर लेगा बहतर यही होगा कि हम उसके पूरे खांदान को खत्म कर दें आप बस हुक्म कीजिए गतल मेरे पिता का हुआ है तुमारा खून क्यों खौल रहा है आज हम उनका खून बाहेंगे कल वो हमारा बाहेंगे आखिर अंजाम क्या होगा गाओं के हर घर में मौत तांडव करेगी बाप के कंदे पर बेटे का जनाज़ा जाएगा उनके ख्यालात हमारी तरह नहीं है बिर्जू किसी न किसी को तो पहल करनी ही पड़ेगी हमारा परिवार आपके रहमो करम पर पल रहा है आपको कुछ हो गया तो तुमारा परिवार तुम्हारे साहा रहे है सोचो अगर तुम ही ना रहे तो वो कहां जाएंगे आज के बाद अगर मुझे जरा सी भी भनक लगी कि तुम में से किसी ने भी उन पर हमला किया है तो एक बाद गाठ बांद लेना कि उस वक्त मुझसे तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा अब जाओ सुनिये हाँ अब हम चलें कहां चलना है वापस अपने घर ऐसे गरम माहूल में सब को छोड़ कर हम लोग कैसे जा सकते हैं तुम तो जानती हो यहां हर कोई एक दुसरे के खून का प्यासा है जैसे हम यहां से रवाना होंगे यहां खून की नदिया बहेंगी यहां रहकर ही मैंने काबू कर सकता हूँ इन्हें बदल सकता हूँ बस इसी बात का खौफ है कि इन हैवानों के बीच में रहकर आप भी इनकी तरह हो जाएंगे तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है आप पर है पर दूसरों पर बिलकुल नहीं है इस हालत में मैंने छोड़ कर नहीं जा सकता तो फिर ठीक है मैं ही चली जाती हूँ अब तै आपको करना होगा कि आपको गाउं के लोग चाहिए या अपना परिवार तुम्हारी भावी जाना चाहती है इससे सही सलामत पहुँचा देना उस पल से ही मैं तुम्हारे पापा और उस गाउं से हमेशा के लिए दूर हो गई पता है क्यों क्योंकि उस माहाल में तुम रहो ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती थी गाउंवालों की खाते रहा में छोड़ा यहां तक कि तुमसे मिलने भी नहीं आये उन्होंने एक बड़े कुर्बानी दी वो एक महान हस्ती है मैं उन्हें एक बार मिलना चाहता हूँ सालों से तुझे शादी के लिए तैयार करते करते मैं थक चुकी हूँ ना जाने कब कोई लड़का तुझे पसंद करेगा उस लड़के के नसीब खुल जाएंगे जिस लड़के की शादी वीना से होगी वक्त बदल गया है पर इनकी सोच वहीं की वही है मुझे मेरी पसंद का लड़का मिल जाए फिर देखना कैसे मैं सब की बोलती बंद कर दूँगी तेरी सोच की वज़े से कोई लड़का घर पर आता ही नहीं ना जाने कौन कमबक तुने रास्ते से भागाता है पागल मैं नहीं वो है उसने इंकार किया दीदी खेलो ना चल निकल भाग यहां से तो औरत ही नहीं है इसलिए शादी से डरती है इतना बड़ा इलजाम मेरा तो जन में ही शादी के लिए हुआ है वो क्या है ना कि मेरी तकदीर में कोई शहजादा है यह यह ले पेट से बोल तेरे लिए ढप गिलाया हूं वैसे साल में एक बार एक बार लग जाते हो यह बात तुही मेरे ज़बात समझता है विना रिश्वत लिए बोल नहीं सकता था क्या जब देखो अपनी छूती ता और लगाएगा फिर वीना मेरे बैर में रेंगेगी और बोलेगी मैरी मी मैं बिचारा महबत कामारा हां बूल दूंगा और क्या तुनिया का आखरी लड़का होगा तब भी तुससे शादी नहीं करेगी वह देख पिटा ऐसा कब तक चलेगा कभी न कभी तो शादी करनी प मा कसम किसी ने साथ में देखा ना तो मेरी बच्ची कुछी इजद भी जाएगी दिल पे मतले यार अगर कोई पूछेगा तो मैं क्या दूंगी तुकर कमाली है अचा सुन तो वैसे तो तो बहुत निकमा है पर एक काम कर दें कलो बात इसके प्यार में रामलाल बन गया है जानता है कि तुझे क्या कहना है व जी तो थे कितर रट गया यह न तो बोलना है कि आए अठ माइने बाद तु मेरे से ख्रची की माँ तू तो मेरी किड्नी है तेरे लिए तो मैं है तो पहले चार लड़के आदे ना तेरा चेहरा देखकर लेकीन नहीं कर रहे थे कितनी मुसीबत से दफा किया उन्हें सारे समोसे चट करके वह आले चलब जा आ गया वह रुक जाना यह लड़का कमाल का लग रहा है मुझे अपना प्लांग कैंसल कर देते हैं मैं शादी के लिए हां कर दूंगी मेरी तारीफ के पुल ऐसे बांद के शादी के लिए तयार हो जाए प्लीज बाहुबली निवा के घर जा रहे गया हां यह वही चाहरा है जिसका दीदार करने जा रहा है लेकिन यह मेरे प्यार में गिरी हुई है यह कहती है मैंने इस से शादी ने की तो मैं मर जाओंगा अगर तुम यहां से निकल लोगे तो मेरे बच्चों के तुम कटपा मामा बनोगे कि देवा के घर लड़की देखने जा रहे हो पैसे तुम से मिलने के लड़की यहीं आ गई है अलो वैसे यह यहां क्यों आ गई घर पर मिल लेते दरसल यह दूनों एक दूसरे से महबत करते हैं अब अगर तुम यहां से लट जा तो इनकी आराम से शादी हो सकती है बस यह आपी बहुत जोर से तुम्हारी तारीफ मैं देवाजी का बीटा हूँ आओ भाई साब यह कौन है यह आपका बेटा है दीदी हमारा जय है बेटा आखिर तुम अपनों से मिनने आ ही कहें मामी नहीं आई और उन्हें कुछ काम था इसलिए आपाई पार्टनर यह गाड़ी कहीं सुने लें लग रही है सारे लोग किस वज़े से कठा हुएं कहीं इसने अपना भांडा तो नहीं फोड़ दिया यह लोग तो वैसे ही फिराक में रहते हैं आज मेरे को तोड़ डालें गए रुक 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 इस कांड में जितनी मैं शामिल हूं उतना तो भी है अब चुप चाप अंदर चल मेरे साथ कौनसा कांड रहे तो तो कटपुटली की तरह हमेशा मुझे नचाती है आज संड़े आज छोड़ देए पाह लागू अरे ऐसे टुकुर टुकुर क्या देख रही है यह अपना जय है आये लटा देदी का बेटा है कि अधिक जय तुम अब तक जाग रहे हो जी नहीं नहीं आ रही थी अच्छा और तुमारी मां कैसी वह अच्छी है अब वह रोजेक ज्रिंक पीता हूं पिश्रे वीच सालों से यही मेरा साहर है तुम लोग है जी नहीं आप लेजे मैं ठीक हूं वैसे करते क्या हो तूम मैं एक आर्किटेक्ट हूं अके और काफी रात होगी है सोने जा रहा हूं गुण नाइट बटा चाहो तो यहीं सो जा रहो वो उपर वाले कमरे में मच्छर होते हैं अ कोई बात नहीं मैं मैंनेज कर लूँगा गुण नाइट पापा ताका जाकी क्या कर रही हो किसी ने उस बिचारिक को नाष्टा दिया कि नहीं वो देख रहे हैं तो क्या नाष्टा अंदर मिलता है जा जा कर बना नए कपड़े यह जै के लिए हैं तुम्हें कोई तकलीफ आज तक मुझे तो नहीं दिलाया आपने नए कपड़े फरवरी आज कोई खास दिन है क्या पाबा है हापी पार्थड़ी ओ ओ गॉड थैंक्स बापा आज मेरा जनम दिन है और मैं खुद ही भूल गया हाओ अच्छा तो आज तुम्हारा चन्द दिन है चोटे से देख रहे हूं आज के दिन हर साल जश्न मनाया जाता है मेटा सरा मेरा बेटा तुम्हें पता भी है किससे बात कर रहे हो और तुम जानते हो हम किसके आदमी है मादव भाई चाय पानी भी कर जाना इतने सालों से तो तुम खौफ में जीरे और शुकर मानो कि मादव भाई दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हैं एक बात दिमाब में बिठा ले अगर मादव भाई की पिनक गई तो तेरे साथ तेरे खांदान का देट सर्टिफिकेट चाप डालेंगे अगर तुम्हारे डालाग खतम हो गया हो तो आप तुम यहां से जा सकते हो इसकी तो नहीं किएो चालाग पिर शीडर झाले तो उने खालेंगे भी содब़ के उपड़ मैं क्वड़ मैं प्रॉकी वांक हुआ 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 जह ढगाば हुआपनbn हुआ हुआ हbug पया हाज गांव के 600 परिवार सिर्फ एक आदमी के भरों से जिंदगी जी रहे हैं तेरी जुरत कैसे हुई उन्हें धमकाने के और वो भी मेरी मौझूदगी में इसे देवा की रहम दिली ही समझ कि मैं आज तुझे यहां से जिन्दा वापस जाने दे रहा हूं 20 बरसों से जो होता आया है अपसे नहीं होगा जाके बोल दे उसको क्योंकि देवा का बेटा अब वापस आ गया है काफी अर्सों से मैं जो करना चाहता था आज वो तुमने करके दिखा दिया आज तुमने उन्हें उनकी आवकाद दिखा कर गाँवालों का होसला और बुलंद कर दिया है तुम्हारे दिल में अपने लोगों के लिए जजबाद देखकर मेरा दिल भर आया मादव भाईया को इसकी भनक ना लगे वरना हम मेंसे एक भी नहीं बचेगा हम अब तक सोचते थी कि देवा एक डरपोक और कायर इंसान है लेकिन उसके साथ एक ऐसी हस्ती है जो हम सब की बस्ती उचाड़ सकती है जै तुम्हारी परवर इस शहर में हुई है गाहों तो पहली बार आना हुआ होगा ना मजा तो आ रहा है ना हाँ अगर मम्मे भी आ जाती तो और मजा आता आंटी और अंकल को मिलाने का मेरे पास एक आइडिया है क्या तुम्हारी शादी कोई पसंद है क्या मतलब नहीं समझे गर्ल फ्रेंड एक थी कॉलेज में मेरे ख्याल से आप तो उसकी शादी भी हो गई है इसमें क्या बड़ी बात है मेरे तो 15-20 बॉइफ्रेंड होने की मेरे पीछे इतने लड़के दीवाने हो के गूंते हैं आप तुम्हारी कोई गर्ल फ्रेंड नहीं है क्या मैंने सोना था कि शहर के लड़के काफी तेज होते हैं पर ये क्या है मुद्धे पर आताना कि तुम्हें किस टाइब की लड़की पसंद है अब चुकी मैं थोड़ तो बेतर होगा खुद की हाई छे फिट के लड़की मांग दो फिट की ये कोई जोड़ी होई क्या लड़की भी तुम्हाले टक्कर के उनीचे वनना सब मजाख उड़ाएंगे समझ जो कि नहीं और क्या खासियत होनी चाहिए थोड़ी पढ़े लिखी होगी तो अच्छा ह होगा क्या अच्छा होगा पढ़ाई का निवाला खाओगे अगर लड़का लड़की दोनों पढ़े लिखे हुए तो सिफ पैसे कमाएंगे प्यार तो कहीं नहीं रहेगा लड़की को बस ABCD आनी चाहिए ताक कि बच्चे को होमबकरा ले बस तुमारी अकल के घास चरने ग लड़की हुई तो अपने पती के अदावा किसी के बारे में नहीं सोचेगी अगर बड़े परिवार से हुई तो बड़ों की इजट, छोटों से प्यार, सब का मान रखना, आता हो को असे जिन्दगी में शादी सिर्फ एक ही बार होती है, और अगर लड़की संसकारी हो, तो परिवार में सब के दिल में वो अपनी जगे बना लेती है, सही कह रही हो कि नहीं, वैसे तुम्हारी और शाम की जोड़ी एकदम हीर रांजा के जैसी है, पर तकलीफ क्या है, क्या क्या इश्क, वो भी उस चम्पू, शाम के सा, तापा करो, ऐसी गफलत में कभी मत रहना, अरे उससे ज्यादा खूबसूरत तो लंगूर होते है, एक ही बनियान और लुंगी में अपनी जिन्दगी काट रहा है, पता है यह दिन भर शरीर पर क्या लगाता रहता है, हमने इन से जमीन मांगी थी, इन्होंने इंकार कर दिया, अब सजा मिलेगी, पूरी बस्ती को जला कर राक कर देंगे, कोई माई का लाल बुझा नहीं पाएगा, हम्म। परक राव करें क noi ही, ऑफिन बावरको के शोचिका रहता अंगा आप यहादि दिन्दग्दिवर नी उल्जज़का राविक्शिका रतें Miranaud 20 सालों से मेरी हमेशा यही कोशिश रही है कि हमारी आपसी रंजिश की वज़ा से गाउं और गाउं वालों का कोई नुकसान ना होने पाए इन्होंने अक्सर माहौल खराब करने की कोशिश की लेकिन इन्हें काम्याब नहीं होने दिया मैंने इनके कांटों का जवाब फूलों से दिया अगर कल रात हमारे आदमें उस गाउं में नहीं जाते तो पूरा गाउं खाक हो जाता किसान उन्हें अपनी जमीन का सौधा कर दिया है हो सकता है शराब के निशे में अपनी बस्ती को खुद आग लगा दी इन लोगों के घर में कोई नया शक्स आया है आग लगाने की तरकीब भी उसी की होगी ताकि बीमा कंपनी से मोटी रखम वसूल कर सके हैस्पी साब इनकी फिजूल की बातों पर भरोसा करके हमें दुबारा यहां मत बुलाईएगा वरना इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा माफी चाहता हूं देवाजी मुझे पता है कि बस्ती इन्हों नहीं जलाई है लेकिन मेरे हाथ बंधे हुए हैं सूरज भी दिन में निकल कर शाम होते ही रात की आगोश में खो जाता है पता नहीं यह सब बाते इनकी कब समझ में आएगी बस उसी पल का इंतजार है नमस्ते भाई मुझे तो लगा था कि इनके घरों को जलाने के बाद लोग हमसे मुकाबला करेंगे लेकिन ये तो औरतों की तरह शिकायत करने पुलिस टेशन आ गए अग तो सिर्फ बस्ती में लागाई थी इरादा तो इसी आग में सब को राह कर डालने का था तो इंसान हो या हैवान मुझे हैवान बोलने की हमद की तुन नहीं पुलिस्टेशन में क्या हो रहा है ये तो पीछे की फोड़ों गारा है इस मैं वार्निंग जाए हाथ देख लेंगे मैं वो जंगली हाती हूँ जो अपने दुश्मन को अपने पैरों से रॉन दिया करता है अगली बार मेरे गाव की तरफ नजर उठा के भी देखा तो ये सर धर से अलग कर दूगा भाया जै कहां से आरे बटा रामू के बेटी के तब यह ठीक नहीं थी हम दोनों साथ में उसे ही देखने गए थे यहां का महौल ठीक नहीं है पता नहीं क्या अनहोनी हो जाए मैंने चाहता मेरे दुश्मन को यह पता चले कि तुम मेरे बेटे हो मेरा खून हो मेरी बात मानो तुम शेहर के लिए रवाना हो जाओ फिलहाल यही सही है यहां जैसे ही सब ठीक हो जाएगा मैं तुम्हें बुला दूंगा जैसे आपका है पाबा पता नहीं उस लंबू ने मेरी हीरोईन पर क्या जादू किया मुझ जैसे एंसम को छोड़के जारी बूल तुम्हारी वज़ेसे नहीं जारी है बैट जा अरे बैटने बोला ना चुटू एरशाद अच्छा बता तेरी हाइट किया है वह जूता पहनता इसलिए मेर से लंबा लगता है अरे ओ अकल से पैदल वह कुरसी पे बैठ गया तो भी तुझसे लंबा होगा हाइट में तुफेल है तो फेर स्माइल का क्या लेने देना है क्यों नहीं है स्माइल ही तो सब कुछ है हसके दिखा एक दो दाज सड़े ले है कोई दूसरी तारीफ डुणना मेरी और क्या था पढ़ाई तुम्हारी पढ़ाई नहीं उस्ताद बैट जाओ इसकी यहां पर कोई क्विस कॉम्पिटिशन चल रहा है तू एक काम कर लड़की के बास जा और इजहरे मोबत कर दे आर या पार गाहों के तमाम घर फूंक डालने के बाद भी देवा मामले को रफा दफा करना चाहता था उसकी बस यह ख्वाईश थी कि हमें सरंजीश को खत्म करते लेकर आचलना कि यह कौन पैदा हो गया वो वो कौन होगा आखिर कौन है वो देवा का खोन देवा का बेटा अब हमें हुश्या रहना होगा भाई वो मारने के रादे से आया तो हम मेंसे कोई नहीं बचेगा मैंने उसकी आखों में तूफान देखा है हम चाहकर भी उसका बाल बाका नहीं कर सकते हैं वो कहां रहता है? वो अपनी मा के साथ मुंबई में रहता है. बरसो बाद बाप से मिलना आया है. उसका जिन्दा रहना हम सब के लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो सकती है. जल्दी उसका काम तमाम करना होगा. जा उस मुसीबत को जड़ से खत्म कर दो! मुझे भूल मत जाना. ठीक है. इसके पस कोई काम ही नहीं है. बीना, मैं फर्मान लेकर आया हूँ. इतना वाक नहीं मेरे पास. जल्दी जल्दी बखो. जब चाननी रात में तेरी याद आती है. अपक आएगा. तब दिल के दड़कन एक ही बात बताती है. या नामान, तेरी जुल्फों से जूला जूलने की इस आशिक की तमन्ना है. 31 फरवरी का मूरत है. चलो, शादी कर लेते हैं. अब तुमसे दूर नहीं रा जाता. I love you. I love you. I love you. देख बेटा, तु अपना थ्यान रखना. I love you, काका. अब तक तो मुझे सिर्फ शक था, पर अब यकीन हो गया. सुधर जा. अरे, बेटा, जाने से पहले सबसे मिल तो ले. पता नहीं है, ऐसे पहले हैं. देख रहे हो न, जै, जाने के लिए कितना छट पटा रही है. चलता हो, बापा. बाइ, पहुँचकर खात लिखूंगी. सब अपना ख्यार रखना. इस उमर में भी आप एकदम परी लगती हैं. प्लीज अपनी खूबसूर्ती का राज मुझे दे दीजेना. शौक से. पहले देखो, जै आफिस के लिए तयार हुआ के नहीं, जाओ. वीना, क्या गाओं में आज भी खून खराबा होता है? कैसा खून खराबा? अब सब लोग एक दूसरे को समझ कर चलते हैं. अब सब लोग प्यार की बोली बोलते हैं. गुड मॉर्निंग सर्व. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग माम. आजाओ. आए किशोड, यह है वीना. हेलो. और वीना यह तुम्हारा कैबन. सर, हम वो नई आइड बनानी है न, उसके लिए हम डिसकेशन कर रहे थे. अब, असल में वो, और क्या बात हो रही थी? असल में वो नई है न, यहापर. इसलिए मैं उसे काम समझा रहा था, सर. तुम्हें किसने का, क्यों यहाँ काम सीखने आईए, वो सिर्फ अपने टाइम पास के लिए आईए, बहतर होगा कि तुम अपने काम पे ध्यान. सर, उसकी बातों में तो जाद हुए, दिल करते उससे हटू ही नहीं. वो इसी तरह कुते, बिल्ली, गाए, भाएं, सबसे बाते करती हैं. अब तुम फैसला कर लो कि तुम एक जानवर हो या पड़े लिखे इंसान. अब अपने कैबिन में बैठो और काम करो, और उससे डिस्टरब मत करना हैं. किस से मिलना है? हम लोग पास के महले से आएं, मंदिर का चंदा लेने. फिलाल मालीक घर पर नहीं है, थोड़ा इंतजार कीजिए. हम पास के होटल में नाश्था करके आते हैं. उस पे हमला ये सोच कर करना कि वो बचने ना पाए. अगर वो गलती से बज़ गया, तो हम में से कोई नहीं बचेगा. आज उसकी मुलाकात मौन से होगी. उसे अंदर जाने दो. मालिक कुछ लोग मंदिर के लिए चंदा मांगने आया थे. वो पास के होटल में नाश्था करने गया है. तो गाड़ी निकाल. छोटे मालिक, चलो यहां से चलते हैं. मेरी बात मानों वो आस-पास ही होगा. सामने क्यों नहीं आता? अगर आपके आपकी जान काई है, तो गाड़ी में बैठिये. चलिए. उसे हम बाद में देख लेंगे. उसका अकेला सामना नहीं कर सकते हैं. यहीं गार दूँगा उसे. चलिए. चलो, आज़ाँ. अंदर बठाँ. बैठो. यह भगत. उसे खत्म करने तीस लोग गए और सिर्फ तीन ही लोटे. मुझे पता यह कैसे हुआ? पलग छपकती सब को मार दिया. उसे खत्म करना इन बच्चों का खेल नहीं है. उसका सिर काट कर चाहराए पर टंगाऊंगा ताकि और कोई सिर उठाने की हिम्मत ना करे. इन लोगों का बुरा वक्त आ गया है. मैं यहाँ से कट लेता हूँ. हलो? वीना? हलो? मेरे घरवाले मेरी शादी करवाना चाहते हैं. उन्होंने एक लड़का भी पसंद कर लिया है. लेकिन मैं जैसे महबत करती हूँ. बाई, जल्दी बैठो. वापस मत आना आजा. किसी ट्रक को ठोक देना. कुछ भी कहो, लड़का मुझे बहुत पसंद है. एक को चूरन दिया, दूसरा आ गया. बैडला कीच खराब है. बेटा मैंने वीना का रिष्टा तैय करती है. वीना तुमारा होने वाला दूला अमेरिका में नौकरी करता है. शादी के बाद तो तुम भी वही रहोगी, अपनी जिन्दगी खुशी से जीना. अंकल खुशी बाद से जाहिर नहीं होगी कि लड़का अमेरिका रहता या कई और. उसे असली खुशी तब मिलेगी जब उसे अपने मन मुताबिक लड़का मिलेगा. शादी को एक गुड़े-गुड़ियों का खेल नहीं है, जो कुछ पल के बाद खत्म हो जाए. ये एक ऐसा बंदन है जिसमें लड़की को अपनी जिन्दगी एक अंजान के साथ गुजारनी होती है. वीना बेहदी प्यारी लड़की है. करोड़ों में एक, वो खुश तब रहे कि जब वो किसी ऐसे लड़के से शादी करे जो उससे बेंतिया महबत करता हूँ. बेटा, हमारी भी ख्वाइश है कि वीना हमेशा खुश रहे. लेकिन आज के माहल में ऐसे लड़के मिलते कहा हैं, तुम किसी को जानते हो तो बताओ. वीना मुझे सिर्फ एक मौका दो, तुम्हें अपने दिल में बिठाग रखूँगा. केसी विड़ता? मैं चीको, Lakshmi. कैसे हैं आप? मैं ये सोचकर जुदा होई थी, कि इन हैवानों के साथ रहकर आप भी इनी की दरह हो जाएंगे. आपने उस गुना की सजा भुग दी, जो गुना आपसे कभी हुआ ही नहीं था. मुझे माउफ कर दीजिए. बहले ही मैं आपसे दूर रही, लेकिन मैंने आपके बेटे को बिलकुल आप ही की तरह बनाया है, उसे मोहबत लुटाना सिखाया है, बिलकुल आपका हमसाया है. अगर आप चाहें तो मुझे सजा दे सकते हैं. भाईया, उन्होंने तुम्हारे साथ जुखिया, उसका बदला लेने का वक्त आ गया है. उन सब के सिर काटके उनके खून से आपके पैरगा भी शेक करूंगा. करीम भाई. करीम खाना खाके तो जाओ. मैं आपसे खास बात करने आया हूँ. जिस खून खराबे को आपने रोकनी की कोशिश की है, वही दह्षत अब दुबारा शुरू हो गई है. इसे अन्जाम दिया है आपके बेटे जैने. मुझे डर है कहीं कोई अन्हूनी ना हो जाए. इसलिए मेरी सलाह है कि आप भुश्यार रहें. अच्छा तो मैं चलता हूँ. जजमान, जाकर शादी के वस्त्र पहन कर आईए. हम अंदर पहुंच चुके हैं भाईया. पहले उसके परिवार को मारेंगे और बाद में उसे. उसके जिन्दा रहते हुए उसके परिवार को छूना ना मुम्किन है. सबसे पहले उसका सरधड से अलग कर दो. आइए. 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 जो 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 यो लो खुफ यह प्योर अजर्ण है अजे वो, जो भो है क्यंक हा PPE करे करे आता दो reden कषिए ल करे को कुए मुए लगा प्लैकर दरक Medal अ quizा करे कह ब्लाता है थैनादा है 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 चलो हथ्यार उठाओ क्या कर रहे हैं मा की मौत के लिए जिम्मेदार एक भी शक्स जिन्दा नहीं बचेगा अपने उसूलों और आधर्शों की जो दीवार आपने खड़ी किये आज उसे तोड़ दीजे पापा जिस बीमारी का बरसों पहले इलाज हो जाना चाहिए था आज मैं उसे जड़ से उखाड़ दूगा भाईया आज कुछ मत बोलिए आप अंदर जाईए मालिक बरसों पहले आपने हमें रोक दिया था महरबानी करके आज हमें मत रोकिए आप छोटे मालिक का कहा मान लीजिए मालकिम के खोन का बदला महादर्फ के पूरे खांदान को मिटा कर लेंगे कौन सा गुना किया था जो तुझ जैसा बेटा पैदा हो तेरी मा तेरे साथ मुझसे अलग हो गई ताके इस गंदे माहल का साया तुझ पर ना पड़े और गाउं की भलाई के लिए मैंने तुम लोगों की जुदाई सेली लेकिन तुने अपनी हरकतों से सब तभा कर दिया तेरी मा का खाब था के तेरी जिन्देगे में सिर्फ खुश्याई हो लेकिन तुने उसका खाब पूरा नहीं किया ये इस खून खराबे की वज़े से वो यहां से गई थी तुने यहां कर उसी को दोराया और उसी की शिकार आज तेरी मा बन गई पता होता तेरे आने से ऐसे खून की नदिया बहेंगी तो मैं तुझे यहां कता ही नहीं आने देता अगर मुझे पता होता कि तेरे आने से लटा की जान चली चाहेगी तो मैं तुझे इस दुनिया में आने ही नहीं देता लटा के बदले अगर तुझे खोना पड़ता तो मुझे घम नहीं होता चला जा यहां से बहुत दूर और दोबारा कभी अपनी शकल मत दिखाना मेरी चिता को मुखागने देने भी तुझे आने की ज़रूत नहीं चोटे मालिक रुक जाएए मत जाएए जाने दो बेटा जिसने अपने खुस्से के लिए अपनी मा की पर्वा नहीं की वो तुम्हारी क्या पर्वा करेगा मैं नहीं चाहता कि कल तुम्हारा भी हाल इसकी माच ऐसा हो जाने दो इससे झाल जएए मेरे पापा के लवज उस दिन मुझे तीर की तरह चुबे थे पर उन्होंने हाकिकती बया की थी मेरे वहाँ जाने से माहौल बिगड़ गया खुन खराबा लड़ाए जगड़ा आम हो गए इसलिए मैं गाउच छोड़के इटली चला गया सोचा मेरे जाने से सब ठीक हो जाएगा लेकिन मेरा ऐसा सोचना बिलकुल गलत था हाला अत्बच से बत्तर होते चले गए समझ नहारा था कि इस खुन खराबे को कैसे रोका जाए तब ही एक दिन मेरी मुलाकात तुम से हुई तुम से मिलने के बाद ऐसास हुआ कि तुम्हारे गाम का माहौल भी मेरे गाम से कुछ अलग नहीं है वहां भी लोग खुन के प्यासे है उसके बाद मैंने यहां आने का इरादा किया और यहां के सबको बदलने की कोशिश की अगर आज मेरा परिवार अतना खुश है तो उसकी वज़ा सर्फ तुम हो जाए मुझे पर एक एहसान करोगे तुम यहां से चले जो जाए यह मैं इसलिए नहीं कह रही हूं कि तुम मुझसे शादी नहीं कर सकते अगर किसी को भनक भी लगी कि तुम कि देवा के बेटे हो तो यह लोग तुम्हें जान से मार डालेंगे मैं जिस इरादे से यहां आया था उसे पूरा करके ही जाओंगा बिटा जैए मुझे नहीं पता कि तु यहां किस इरादे से आया है लेकिन हम सब की यह खौईश है कि तु इस घर का दामाद बने हमारी बेटी मांसा में हमारा खून है लेकिन गुण नहीं इसे सही खलत की पहचान है अगर तुम्हें ये रिष्टा मन्जूर हो तो अपने घरवालों से बात करो बाकी मैं समाल लूँ या येस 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 तुमने कर दिखाया मिया तुमने है सब को लपेटे में लिया और जो चाहा था वो हासल किया अब शहजादी हुई तुम्हारी ये मुम्किन नहीं है प्रताब जी आखर क्यों क्योंकि मैं उनके दुश्मन देवा का बेटाऊं वे गाड़ी रोक या किन खयालों में खोया हुआ है जो तु चाहता था आखर तुने वो हासल तो कर लिया मांसा के शादी में वो शक्स से करवाना चाहता था जिसका खून गरम हो और वो दुश्मन को अपने पैरों की धूल समझता हो लेकिन तू तो समझोता करना चाहता है कुछ पल के लिए क्यों नहीं मांसा को भूल जाए वो क्या गरत है आप दुश्मन से बदला ज़रा समझाएंगे आप मुझे उस शक्स से सक्त नफरत है जो खुद की हिफाज़त नहीं कर सकता मर्द वो होता है जो अपनी आन के लिए अपनी जान को भी दाओं पे लगा दे समझा असली मर्द किसी हत्यार का महताज नहीं होता उसका हाथ ही एक जानलिवा हत्यार होता है उदर देख मर्दों की फौज मासुमों की जान लेने को आप मरदानगी क्याते हों अरे ये कौन से बाबा आदम की जमाने की बात कर रहे हैं ये कायरों का काम होता है असली मर्द वो होता है जो अपने दुश्मन से भी हाथ मिलाए और इसके लिए चाहिए जिकर अच्छा ऐसा है क्या चल दिखा फिर देखा जब से बड़ी-बड़ी हांक रहा था शकल तो देखो मर्दानगी की बात की तु ठंडा पड़ गया तुम ने दुश्मन से हाथ मिलाने का मश्वरा दिया मैंने तेरा मश्वरा मान लिया लेकिन जिस मर्दानगी का मैंने जिक्र किया वो तुझ में है क्या इसको दूल चटा देना क्यात कर दें झाह आपो पूंज़ आप में ने दो प्राइब हुआ जाएं कर दो पेडिन्हां कि ढ़सी कि यॉइन भी अपिर थे फिर फ़र स्क्रिडिय थे गया थे इस दूल जावरा था दो तो उर्वंजटर के यॉद्सा गोरी है आप ने जो कहा वो मैंने करके दिखाया अब जो मैंने कहा है वो करके दिखाईए नजाने मेरे सारे बंदे कब तक ठीक होंगे हो सकता है कुछ उम्र भर ठीक ना हो लेकिन तू मेरी नजरों में च्छा गया मुझे तुझ जैसे शेर की ही तलाश थे जुबान देता हूँ कि मानसा सिर्फ तेरी होगी बस मेरा एक काम कर दे उस गाओं के अंदर मेरा एक जानी दुश्मन है जिसकी मौत मेरे इंतकाम को पूरा करेगी उसे खत्म करके मेरे सीने की आग घंडी करते उम्रभाब तोरे कदमों में पढ़ा रहूंगा तुम सुधरोगे नहीं तुमारी फित्रत ही ऐसी है वो शक्स जिसने तुम्हें मूत और जवाब दिया जिसने तुमारी रातों की नींद हराम कर दी वो कपकाम मर चुका है वो बदल गया है वो न अब किसी पे हाथ उठाता है ना ही किसी पे पलटवार करता है बस वो प्यार करना जानता है नफरत वो भूल चुका है उसे सिर्फ प्यार लुटाना आता है और वो ही प्यार लेके वो तुमारे पास आया है और वो तुमारी नजरों के सामने खड़ा है जिस दुश्मन को मैं ढूनता फिर रहा था वो वो तुल है चाचा चाचा सुनिये पिचाच चल यह तो क्या कर रहा है मादा भूछ रहा है तो इस से पुछे कि यह यहां कैसे आया हमारा दुश्मन है यह जिसे हम परिवार में शामिल करने की सोच रहे थे वो तो हमारा पुरा परिवार ही खत्म करने आया था बड़े पापा प्लीज आप कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं उन्हें रोके न प्लीज नजाने तुने हमारे परिवार के कितने ही लोगों को मौत की निंद सुला दिया भाया भाया आप उन्हें रोके न प्लीज तुझे खत्म करने के बाद मैं तेरे बाप को भी तड़पा तड़पा कर मारूगा अफ़पा एल जए करना है अगर मैं पुराने जय में तब्दील हो गया तो इस गाव का एक भी शक्स जिन्दा नहीं बचेगा तुने मेरी माँ का कतल किया फिर भी मैं तेरे परिवाल के लिए प्यार का फर्मान लेके आया तुने मुझे मेरे पापा से जुदा किया मेरे प्यार से जुदा किया फिर भी मैं तेरे पास प्यार की सौगात लाया लेकिन कब तक कब तक लोग तेरे जुल्मों को सहेंगे मैंने अपने बदले की आग को भूल कर उस गाव को छोड़ा ताकि वहाँ शान्ती रहे लेकिन तुझे ये मन्जूर नहीं अगर मैंने ये तलवार चलाई तो हर तराफ खून बाएगा और आखिर में बचेगी तो सिर्फ ये तलवार और लाशों का धेर ये खून खराबा छोड़ो और प्यार करो प्यार दोगे तभी तो दुनिया से तुम्हें प्यार मिलेगा अब भी अगर तुझे लगता है कि मुझे मारने से ये दुश्मनी खतम हो जाएगी तो उठा तलवार मादो ये हमारा बंदा नहीं है ना ये हमारा दुश्मन है ये हमें खत्म करने आया था फिर इसने तेरी इफाद्थ उस वक्त क्योंकि जब देवा के आदमी तेरा क्तल कर देना चाहते थे आज तक सारा गाउ इस घर के लोगों से डरता आया है। उनसे खौफ खाता आया है। कभी कोई ऐसा शक्स देखा जो डर से नहीं बलकि प्यार से हमारी इज़त करता हो। दुश्मन का बेटा होने के बावजूद इसने हमारी इज़त की। इसके लिए इसे मार डालें। आपका कहना सच है, जय हमारा दुश्मन है। बिना खौफ हमारे साथ रहा। इसे ना हमारे जान से मतलब है और ना ही हमारी जायदात से। इसे सिर्फ एक चीज़ चाहिए। प्यार सिर्फ प्यार चाहिए। क्या हम खुद को बदल कर इसे प्यार नहीं दे सकते? दुशमन के घर में रहने के बावजुत इसने नुक्सान नहीं पहुंचाया, यह कोई आम इनसान नहीं यह अमन का फरिष्टा है, जिस रहा से हम भटक गए हैं इसने हमें वो रहा दिखा दी, यह सच में फरिष्टा है, फरिष्टा है यह सिर्फ उसी गाउं में नहीं इस गाउं में भी एक मर्द है नहीं यह क्या कर रहें बाबा जो खाब मैंने देखा था आज तुमने उसे हकीकत में बदल दिया बिटा तुमने वो कर दिखाया जो इतने सालों से मैं करना चाहता था मुझे तुझ पर बहुत गर्व है बिटा मैंने तो यही सोचा था कि अगर हम लड़ाई छोड़ दें तो यह भी खुद बाखुद पीछे हट जाएंगे लेकिन मेरी सोच घलत थी इंसान को हालात के साथ बदलना पड़ता है जो तुने कर दिखाया नफरत को प्यार से कैसे जीता जाएंगे वो तो कोई तुझ से सीखे बिटा तुझ वाकई महान है बाबा यह क्या कह रहें आप तेरी महबबत तेरा इंतजार कर रही उसे और इंतजार मत करवा जा बिटा झाल अब भी लड़के वालों को भगाने का इरादा है क्या अब ज्यादा ड्रामा मत करो जल्दी बोले मुस्तरशादी करोगी नहीं